Sadaf's classroom में आज हम देखेंगे कि क्या कोई नंबर हमें दिया जाए और हमसे कहा जाए कि पता करो ये prime है या composite, तो ये काम हम कैसे करेंगे। लेकिन इससे पहले हम prime और composite की डेफिनेशन को रिकॉल करते हैं। ऐसे नंबर्स जिनके सिर्फ दो factors होते हैं, वन और वो नंबर खुद, यानी कि ऐसे नंबर्स जो सिर्फ दो नंबर से डिवाइड हो सकते हैं, वन से और अपने आप से, ऐसे नंबर्स को हम prime numbers कहते हैं। मिसाल के तौर पर टू और थ्री prime numbers है। अब अगर हम देखें तो टू जो है वो सिर्फ वन से डिवाइड हो सकता है या टू से, इसके अलावा टू किसी और नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता, इसलिए टू prime number कहलाता है। और इसी तरह थ्री भी वन और थ्री से डिवाइड हो सकता है, इसके अलावा किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होता, इसीलिए ये भी एक prime number है। जबकि ऐसे नंबर्स जिनके दो से ज़्यादा factors होते हैं, यानी कि वो नंबर वन और अपने अलावा किसी और नंबर से भी डिवाइड हो सकते हैं, ऐसे नंबर्स को composite numbers कहते हैं। मिसाल के तौर पर फोर और टेन, ये दोनों ही composite numbers हैं। फोर अपने टेबल के अलावा और वन के टेबल के अलावा टू में भी आता है, इसलिए टू से भी डिवाइड हो सकता है, इसीलिए फोर एक composite number है। और टेन भी वन और ख़ुद से डिवाइड होने के अलावा टू और फाइव से भी डिवाइड हो सकता है, दो से ज़्यादा factors हैं, इसीलिए ये भी एक composite number है। आइए देखते हैं कि अब अगर हमें कोई नंबर दिया जाए और हमें ये देखना हो कि वो prime है composite, तो हमें क्या करना होगा? हमें उसके factors फाइंड करने होंगे। हमें ये देखना होगा कि क्या वो नंबर टू, थ्री, फाइव, सेवन, इलेवन इनमें से किसी से डिविजिबल है। और अगर ऐसा करने के बाद हम सिर्फ दो factors ढूंढने में कामयाब होते हैं, यानी कि वो नंबर सिर्फ वन और ख़ुद से डिवाइड हो सकता है, तो फिर हम कहेंगे कि ये नंबर prime number है। जबकि अगर हमें दो से ज़्यादा factors मिल जाते हैं तो हम कहेंगे कि ये composite number है। हमें इस सिचुएशन में किसी भी नंबर के सारे factors फाइंड आउट नहीं करने, हमें सिर्फ ये देखना है कि क्या वो वन और अपने अलावा किसी एक और नंबर से डिवाइड होता है। अगर हम एक तीसरा फैक्टर ढूंढने में कामयाब हो जाते हैं तो हम उसे composite की कैटेगरी में डाल सकते हैं। अब यहाँ हमें एक नंबर दिया है गया है 42 और हमें देखना है कि ये prime है या composite, तो हमें 42 के factors मालूम करने होंगे।
हर नंबर के अब दो factors तो होते ही हैं, वन और वो नंबर खुद। तो क्या इसके अलावा हम कोई फैक्टर फाइंड आउट कर सकते हैं? अब अगर आप यहाँ देखें तो इस नंबर का लास्ट डिजिट है टू। ऐसे नंबर्स जो टू, फोर, सिक्स, एट और ज़ीरो पर एंड होते हैं, ऐसे नंबर्स इवन नंबर्स कहलाते हैं और तमाम इवन नंबर्स टू से डिवाइड हो सकते हैं, इसलिए टू इसका एक फैक्टर है, इसलिए ये नंबर composite है। यहाँ पर आपको ये बात याद रखनी है कि टू वो वाहिद इवन नंबर है जो prime number है। इसके बाद आने वाले तमाम इवन नंबर्स क्योंकि टू से डिवाइड हो सकते हैं, इसलिए वो composite numbers होते हैं। अब इस नंबर को देखिए और इसके factors फाइंड कीजिए। वन और सेवेंटी फाइव तो इसके फैक्टर होंगे ही। क्या इसके अलावा हम कोई और फैक्टर ढूंढ सकते हैं? तो लास्ट डिजिट पे गौर कीजिए, ये डिजिट, ये नंबर एंड हो रहा है फाइव पर, और ऐसे नंबर्स जो फाइव पर एंड होते हैं वो तमाम नंबर्स फाइव से डिवाइड हो सकते हैं, इसलिए इसका एक फैक्टर फाइव है। और क्योंकि हम इसका एक और फैक्टर ढूंढने में कामयाब हो गए हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये नंबर composite है। अब यहाँ ये बात याद रखिए कि फाइव से बड़ा कोई भी नंबर जो फाइव में एंड हो रहा होगा वो composite number होगा, क्योंकि वो फाइव से डिवाइड हो सकता है। अब हमें मालूम करना है 51 prime है या फिर composite. तो आइए इसके factors मालूम करते हैं। क्या ये नंबर टू से डिवाइड हो सकता है? नहीं, क्योंकि ये इवन नंबर नहीं है। क्या ये नंबर फाइव से डिवाइड हो सकता है? नहीं, क्योंकि ये फाइव पर एंड नहीं हो रहा। तो फिर क्या ये नंबर थ्री से डिवाइड हो सकता है? अगर हमें ये मालूम करना हो कि कोई नंबर थ्री से डिवाइड हो सकता है या नहीं, तो उसके लिए हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करके देखना होगा। इन तमाम डिजिट्स का सम लेना होगा और देखना होगा कि आंसर थ्री के टेबल में आता है या नहीं। तो यहाँ हमारे पास जो डिजिट्स हैं वो क्या है? Five and one. Five plus one is equals to six और सिक्स थ्री के टेबल में आता है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि फिफ्टी वन का एक फैक्टर है थ्री। और क्योंकि अब यहाँ पे हमें तीन फैक्टर मिल गए हैं, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये एक composite number है। अब मालूम करते हैं कि 133 prime है या composite. तो क्या ये नंबर टू से डिवाइड कर सकते हैं? नहीं, इवन नंबर नहीं है, इसलिए टू से डिवाइड नहीं होगा। क्या ये नंबर फाइव से डिवाइड हो सकता है? फाइव पर एंड नहीं हो रहा, इसलिए फाइव से डिवाइड नहीं हो सकता। क्या ये नंबर थ्री से डिवाइड कर सकते हैं? तो आइए देखते हैं, इन तमाम डिजिट्स का आपस में सम लीजिए। Three plus three plus one is equals to seven. तो क्या सेवन थ्री के टेबल में आता है? नहीं आता, इसलिए ये नंबर थ्री से भी डिवाइड नहीं हो सकता।
अब हम चेक करेंगे कि क्या ये नंबर 7 से डिवाइड हो सकता है या नहीं, और ये देखने के लिए हमें ये स्टेप्स फॉलो करना होंगे। लास्ट डिजिट को डबल कीजिए, 3 का डबल क्या होता है 6, और उसके बाद रिमेनिंग वैल्यू और इस नंबर का डिफरेंस लीजिए। 13 minus 6 is equals to 7। अब हमारे पास जो आंसर आ रहा है, अगर ये नंबर 7 से डिवाइड हो सकता है तो हम कहेंगे कि 133 भी 7 से डिवाइड हो सकता है। तो इसलिए अब हमारे पास 133 के तीन factors हमें मिल गए, इसलिए हम कहेंगे कि ये composite number है। अब देखते हैं कि क्या 121 prime है या composite. तो इसके लिए हमें इसके factors मालूम करने होंगे। क्या ये नंबर 2 से डिवाइड हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि ये इवन नंबर नहीं है। क्या इस नंबर को हम 5 से डिवाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि ये 5 पर एंड नहीं हो रहा। क्या ये नंबर 3 से डिवाइड हो सकता है? ये देखने के लिए हमें इन तमाम डिजिट्स का सम लेना होगा। 1 plus 2 plus 1 is equals to 4। अब जो आंसर आ रहा है, क्योंकि ये 3 के टेबल में नहीं आता, इसलिए 121 3 से डिवाइड नहीं हो सकता। क्या ये नंबर 7 से डिवाइड हो सकता है? उसके लिए आप लास्ट डिजिट को डबल कीजिए और उसके बाद रिमेनिंग वैल्यू से सब्ट्रैक्ट कीजिए। 12 minus 2 is equals to 10। क्या ये आंसर 7 के टेबल में आता है? नहीं आता, इसका मतलब ये नंबर 7 से भी डिवाइड नहीं हो सकता। तो अब हम देखेंगे कि क्या ये नंबर 11 से डिवाइड होता है या नहीं, और ये चेक करने के लिए हमें ऑड प्लेसेस पे जो वैल्यूज़ हैं उनका सम लेना होगा, इवन प्लेसेस पे वैल्यूज़ हैं उनका सम लेना होगा, और इन दोनों का डिफरेंस अगर 0 या फिर मल्टीपल ऑफ 11 है तो फिर हम कह सकते हैं कि ये नंबर 11 से डिवाइड हो सकता है। राइट मोस्ट से शुरू करेंगे, प्लेसेस को मार्क करेंगे, even odd even. Even places का सम क्या है? 1 प्लस 1 2। ऑड प्लेसेस पे एक ही वैल्यू है 2। इन दोनों का डिफरेंस क्योंकि 0 है इसलिए हम कह सकते हैं कि 121 can be divided by 11, और क्योंकि हमें दो से ज़्यादा factors मिल गए हैं इसलिए ये एक composite number है। लास्ट एग्जाम्पल में हम ये देखेंगे कि क्या 229 prime है या composite. तो हमें factors मालूम करने होंगे। सबसे पहले चेक कीजिए कि क्या ये नंबर 2 से डिवाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्या ये नंबर 5 से डिवाइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्या ये नंबर 3 से डिवाइड कर सकते हैं? इसके लिए तमाम डिजिट्स का सम लीजिए। 2 plus 2 plus 9 is equals to 13। क्या 13 3 के टेबल में आता है? नहीं आता, इसका मतलब ये नंबर 3 से भी डिवाइड नहीं हो सकता।
क्या ये नंबर 7 से डिवाइड कर सकते हैं? लास्ट डिजिट को डबल कीजिए, 9 का डबल क्या होता है? 18, और उसके बाद रिमेनिंग वैल्यू और इसका डिफरेंस लीजिए। 22 माइनस 18, आंसर इज 4। क्या 4 7 से डिवाइड हो सकता है? नहीं, तो इसका मतलब 229 भी 7 से डिवाइड नहीं हो सकता। फिर चेक करेंगे कि क्या ये नंबर 11 से डिवाइड हो सकता है। इसके लिए राइट मोस्ट से शुरू करते हुए इवन, ऑड, इवन प्लेसेस को मार्क कीजिए। इवन प्लेसेस पे जो सम है वो क्या है? 11, 9 प्लस 2 इज 11, और ऑड प्लेसेस पे एक ही वैल्यू है 2। इन दोनों का डिफरेंस लीजिए। क्या ये डिफरेंस 0 या मल्टीपल ऑफ 11 है? नहीं, इसका मतलब ये नंबर 11 से भी डिवाइड नहीं हो रहा। और क्योंकि हमें इसका कोई फैक्टर नहीं मिला और इसके सिर्फ दो ही factors हैं, इसलिए 229 prime number है। उम्मीद करते हैं आज का लेसन आपको समझ में आ गया होगा। Sadaf's classroom को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारा लेसन्स का सिलसिला इसी तरह आगे चलता रहे। शुक्रिया।